दोस्तों चाहे आपके पास कोई भी मैनुफेक्चरर का टू वीलर हो गियर में डालते ही ऐसी साउंड होने का मतलब है चेंड कीट खड़ाब हो चुका है अब आपके पास दो अप्शन है या तो आप टोटल चेंड कीट को चेंज कर सकते हो या फिर चेंड कीट अगर ठीक है और ये आपको इमीडियेट करना परेगा नहीं तो थोड़ा सा टिल्ट या फिर ओवर टेकिंग के टाइम आपको सही से टॉर्क नहीं मिल पाएगा और ये अप घड़ पे ही कर सकते हो स्टेप बाई स्टेप आप लोगों को बताएंगे ताके आपके लिए आसान हो जाए और कुछ मनी सेव कर पाओ और मदर नेचर को एक्स्प्लोर के टाइम उस मनी को स्पेंट कर पाओ अपने उपर या फिर अपने पीलियन के उपर लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हों मेक शूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर हीट कीजिए दूस्तो प्राब्लेम को आइडेंटिफाई करने के लिए इन दुन स्कूरू को हमें खोलना है और इसे खोलने के लिए 10 नंबर का टीवर हमें चाहिए आप स्पैनर का भी यूज़ कर सकते हो या फिर मैं क्रॉस का यूज़ कर रहा हूँ आप इसका भी यूज़ कर सकते हो इन सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा ताकि आपके लिए ढूनने पे आसानी हो जाए उपर का कैबिनेट ओपेन करते ही क्लियरली आप देख सकते हो चेन सौके टोटली घिस्ट चुका है हाला कि इसे मैं अल्लेडी पर्चेस कर चुका हूँ किसी भी ओरिजिनल स्प्यार पार्ट शॉप में आप लोगों को मिल जाएगा लेकिन इसमें एक प्राब्लम है जैसे मैंने फेस किया या महा स्प्यार पार्ट वाले सेपरेटली इसे देना नहीं चाहते थे बट प्लीस रिमेंबर कोई भी मैनुफेक्चरर और हो छोटे से छोटे चीज जैसे छोटा सा नाठ हो बोल्ट हो या फिर कोई भी स्प्यार पार्ट हो देने पे यह लोग मजबूर है मना नहीं कर सकते किसी भी कस्टमर को पहले तो यह लोको राजी नहीं थे लेकिन फोर्स करने पे मुझे मिला 345 रुपीज का और फूल चेंज कित का कॉस्टिंग आता है आज के डेट में 1710 रुपे मैं 30,000 किलोमीटर अल्रेडी चला चुका हूँ आप देख सकते हो चेंज की टोटल ही ठीक है बस चेंज सौकेट को चेंज करने पे ही हम लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा अब इसे चेंज करने के लिए सिंपल स्टेप है आठ नंबर का टी बार या रेंच या फिर स्पैनर का यूज करके इसे लूज करना रेयर विल को लॉफ करके ये कान आसान हो जाता है आप देख सकते हो लॉकर को थोड़ा सा मूफ करते ही ये हाथ में निकल लाएगा लॉकर को समाल के लखने के बाद नेक्स टेप में चेंज को लूज करना है अब है कमप्लीटली और आप लोग अल्РЕड़्ी जानते हो साइडेकसविशल नट को लूज करते हैं और पूरा एकसविशल रोटार ना हो इसलिए और एक रेंज लिए हम लोगों को एकस्विशलराट को होल्ड करके रगना है अभी टाइम है चेन को लूज करना तो इसके लिए हम ये दो बोल्ट को लूज करेंगे मैक्सिमम लूज करने के लिए जितना हो सके इन दोनों बोल्ट को हम लोग लूज करेंगे फूरा खोलने का ज़रूरत नहीं है इतने से ही काम बन जाएगा अभी टाइम है स्प्यार पार्ट को चेंज करने का आप देख सकते हो चेंज कितना लूज हो चुका है बस अभी चेंज को उठा के अनलोग करके इसे निकाल लेना है एंड न्यू स्प्यार पार्ट को इंस्टॉल करना है आप देख सकते हो पुराना और नया में कितना डिफरेंस है जो नया है उसका एजेस कितना शार्प है और जो पुराना है उसका एजेस ओल्रेडी घिस चुका है जल्दी से इसे करते हैं फिट एंड लॉकर को करते हैं सेट अब आठ नंबर का ट्यू बार यूज़ करके हम लोग इसे करेंगे टाइट बोल्ट टाइट करने के बाद ही आप थोड़ा सा लूज फिल कर सकते हो लेकिन इसमें कोई प्राब्लम नहीं है फ्लेक्सिबिलिटी के लिए इतना लूज रखा जाता है अभी फाइनली चेंड को करना है इंस्टॉल सबसे इंपोर्टेंट चेंड फ्री कितना रहेगा इसका एक शॉर्ट कट तरीका है जो हमेशा करेक्ट होता है आप लोगों को कोई भी स्केल लेके मिजार्मेंट करने का ज़रुद नहीं बढ़ेगा आपको बस देखना है कि चेंड जो स्विंग आर्म का बीम है उसमें टाच ना हो बस इतना सा फ्री मूव्मेंट चेंड के लिए हमेशा बेटर रहता है बस जॉब डन अभी आप कहीं पर भी जा सकते हो बिंदास ओबर टिक कर सकते हो गल्ट्रेंट को एक अच्छा सा ट्रीट भी दे सकते हो या फिर मेरी तरह मदर नेचर को एक्स्प्लोर कर सकते हो एंड बोनस में आप लोगों को मिल जाता है एक सैटिस्फिक्शन अपने बाइक को खुद के हाथ से रिपेर करने का सो गाइज ऐसे ही बजेट फ्रेंडी मेंटेनेंस वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करके वीडियो को शेयर करने के बाद नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर हिट किजिए